हेलो दोस्तो स्वागत है आपका अपना यूटूब चैनल टेक नॉलेज वित अविनास में दोस्तो अगर आपका एज 18 साल हो गया है तो आप नया वोटर कार्ड अपलाई कर सकते हैं और आने वाला हर चुनाओं में आप वोटिंग दे शकते हैं तो चलिए इस वीडियो में ह कैसे अपलाई करेंगे अपने फोन से ही तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दिए दोस्तों वोटर आईडी कार्ड बनवाने के लिए सबसे पहले हमको प्ले स्टूर में जाकर एक डाउ सब्सक्राइब सकता है अगर न्यू यूजर तो रजिस्ट्रेशन कर सक्ते है या थवा 건데 कर सकते हैं उशके यहां फॉर्म पे किलिक करेंगे फॉर्म पे करने के बाद उपर जो है अप्लाई ऐँँ अओन लाइन निव इस पर किलिक करेंगे । उसके बाद आप अपना district select करेंगे, district के बाद आपका जो अपना बिधान सभा है वो select करेंगे, उसके बाद next पे click कर देंगे, दोस्तों उसके बाद यहाँ name of applicant जिसके नाम से water editor बनाना है उनका नाम डालेंगे, उसके बाद है surname, उसके बाद है date of birth, email, mobile, तो चलिए सबसे पहले नाम डालत हैं, जोस्तों यहाँ पर automatic हिंदी में नीचे हो जाएगा, उसके बाद आप अपना जेंडर select करेंगे, उसके बाद यहाँ पर क्लिक करने के बाद next पर क्लिक करेंगे, उसके बाद आप अपना house नंबर select करेंगे, कोई भी जो आपका house नंबर होगा वो आप डालेंगे, उसके बाद estate area आपना डालेंगे, उसके बाद आपना post office डालेंगे, उसके बाद pin code डालेंगे, उसके बाद अपने आप address पर कप्त से रह रहे हैं, उसका डालेंगे, दोस्तों उसके बाद permanent address है, अगर same address है, तो आप यहाँ same as above पे click कर सकते हैं, न तो आप change भी कर सकते हैं, तो यहाँ पे हम same as above पे click करेंगे, यहाँ देख सकते हैं, जो automatic fill हो गया है, उसके बाद हम next पे click करेंगे, उसके बाद यहाँ है name of relative of applicant co-edulation का कोई नाम रखेंगे, तो चलिए सबसे बढ़े relation नाम रखते हैं, उसके बाद type of relation है, जो relation है वो डालेंगे, इसमें से कोई सा भी हम select कर लेंगे, परना ऐसे भी हम next कर सकते हैं, उसके बाद यहाँ पे है your photo graph, यहाँ पे अपना passport size photo डालेंगे, उसके बाद edge proof, edge proof के लिए देखिए, यहाँ पर type of document पर select करेंगे, उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं, इंडियन passport, pen card, driving license, अधार card, कोई भी डाल सकते हैं, उसके बाद है type, address proof में, type of document में यहाँ पर देख सकते हैं, क्या क्या डाल सकते हैं, electricity bill है, gas connection bill है, telephone bill है, water bill है, rent agreement है, income tax है, रासन कार्ड है, इसमें से आप कोई भी डाल सकते हैं, आप फोटो अपलोड करने के लिए इस पर क्लिक करेंगे, उसके बाद गैलरी में जाएंगे, उसके बाद हम next पर क्लिक कर देंगे, उसके बाद यहाँ देख सकते हैं, दोस्तों, I am citizen of India and place my birth, यहाँ पर जो जहाँ पर बर्थ हुआ था, उसका address डालेंगे, उसके बाद यहाँ पर address डालेंगे, उसके बाद जो declaration है, उसके ट्रिक करेंगे, उसके बाद place डालेंगे, next पर क्लिक करेंगे, यहाँ आप देख सकते हैं, जैसे मैंने form fill up किया था, वैसे यहाँ पर आ गया, यहाँ पर देख सकते हैं, कोई अगर गलत हुआ है, document में तो आप यहाँ से सिर्फ, फिर back जाकर, सब कुछ सही कर सकते हैं, अगर आपका कोच कोई दिक्कत नहीं है, तो फिर next पर क्लिक करके, उसके बाद यहाँ पर, यहाँ confirm पर क्लिक कर सकते हैं, तो दोस्तों मुझे यह जो है, आप confirm करिएगा, उसके बाद एक thank you का pop-up खुलेगा, उसमें एक reference नमबर मिलेगा, जिस reference नमबर से आप बाद में status चेक कर सकते हैं, क्योंकि मेरा apply नहीं करना है, इसलिए इसको हम cut करते हैं, और चलिए चेक करते हैं, कि आप कहां से status चेक कर सकते हैं, status चेक करने के लिए हम three dots पे यहाँ पे किलिक करेंगे, उसके बाद यहाँ है status of application, उसके किलिक करेंगे, और जो reference ID मिलेगा, हम उसको इसमें डालेंगे, और track status पे किलिक कर देंगे, हमारा जो status है, अभी कहां तक हुआ है, वो इसमें show करेगा, उसके बाद यहाँ पे हम बनने के बाद यहाँ पे search भी कर सकते हैं, बार कोड से search कर सकते हैं, search by detail है, अपना जो address डालेंगे, उससे भी check कर सकते हैं, उसके बाद है e-pick number जो आपका अगर बन गया है, वो ID इसमें डालिएगा, automatic आपका जो पुरा water है, water ID card आ जाएगा, तो अगर वीडियो अच्छा लगे, तो वीडियो के लाइक किजिए, ज्यादा से ज्यादा सेर किजिए,